से आपको कोई दीक्षा नहीं दिया जाता है ISKCON में, ऐसा ISKCON में दीक्षा नहीं दिया जाता है। क्यों दीक्षा लेना चाहते हैं आप? क्योंकि ISKCON में पहली बात जो है, आप कॉम्प्रोमाइज एक्सक्यूज नहीं दे सकते हैं। इलिसिट सेक्स वर्जित है, यौन संबंध में लिप्त हो सकते हैं, सतताम कीर्तयन्तुमाम। लेकिन प्रभुपाद जी ने जब तक आप दीक्षा लेने के लायक नहीं बन जाते, सच बात बोलना है तो ISKCON में अगर आपको दीक्षा लेना है, सस्ते गुरु है, सस्ते दीक्षा मिलते हैं तो ISKCON में आपको दीक्षा नहीं मिलेगी। सारे पाखंडी ढोंगी गुरु है, वो शिष्य नहीं होता, वो चेला होता है। आप जाके कुछ पैसा दे दो, दीक्षा दे देगा, कोई नियम नहीं है, कुछ भी नहीं है। अगर आपको असली दीक्षा चाहिए, असली सदगुरु चाहिए, और अगर मेरे बात में विश्वास नहीं हो रहा है दीक्षा के बारे में, गुरु के बारे में, ISKCON के बारे में ही पता चलेगा आपको। पाखंडी गुरु, सही गुरु में असली दीक्षा क्या होता है। बेवकूफ मत बनिए, आपको कोई उल्लू ना बनाए। अभी दीक्षा लेना है मुझे, अभी मैं ISKCON पहुंच जाऊंगा, विदेश का हो, फॉरेन का हो, ISKCON से कैसे आप दीक्षा लोगे, ISKCON से कैसे दीक्षा लिया जाता है, इसके बारे में आज हम बताएंगे डिटेल्स में आप सबको। पहली बात तो आप सबको अच्छे से समझना चाहिए कि ISKCON में दीक्षा देने का पंथा क्या है, सही प्रोसेस क्या होता है। ISKCON में ऐसा इस तरीके से कोई दीक्षा नहीं दिया जाता है कि आप चले गए मंदिर में, पहुंच गए और वहाँ पे जाके आप कुछ दक्षिणा दे दिए, कुछ प्रणामी दे दिए और आपको माला पकड़ा दिया गया, जब माला बैग पकड़ा दिया गया और कुछ मंत्र दे दिया गया। ऐसे कोई सस्ते तरीके से आपको कोई दीक्षा नहीं दिया जाता है ISKCON में। आप पहुंच गए, नाम लिखा दिए, आपको बुलाया गया टोकन सिस्टम में, काउंटर में ऐसे, और आपका दीक्षा हो गया। ऐसा ISKCON में दीक्षा नहीं दिया जाता है। पहली बात तो आप जिधर भी हो, कोई भी जगह में, जो भी सिटी में काम के सिलसिले में, या फिर नौकरी करते हो जहीं पे भी, या फिर आपका घर जहाँ पे है, आप पहले ढूंढिए आपके नियर बाई ISKCON Temple जो संस्था कहाँ पे है, उनका अथॉरिटी जो है, भक्त है, पहले वो ढूंढिए कि आपका नियर बाई ISKCON Temple कहाँ है। आप सोशल मीडिया गूगल में जाके सर्च कर सकते हैं आपका नियर बाई ISKCON मंदिर या सेंटर, नाम हट्टे, भक्ति वृक्ष, ऐसे बहुत सारे मंदिर और ISKCON का बहुत सारे संस्था होता है, आपके करीब नज़दीक होता है। तो आप वहाँ पे जाके पहले आपको खोज लेना चाहिए, या तो फिर जो भी अनुमोदित जो प्रचारक होते हैं, ISKCON के प्रचार होते हैं, ऑथोराइज्ड प्रीचर जो भी प्रीचिंग करते हैं, प्रचार करते हैं, उन लोगों से जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आप उनका जो कांटेक्ट नंबर या फिर उनका साथ कांटेक्ट करने का जो भी ईमेल आईडी वगैरह, फ़ोन नंबर्स वगैरह आपको मिल जाएंगे सोशल मीडिया के द्वारा। आप उन लोगों से जाके कांटेक्ट कर सकते हैं। आपका लोकेलिटी में, आपका लोकली जो कार्यक्रम होता है ISKCON के द्वारा, वहाँ पे जाके पहले आपको युक्त होना पड़ेगा, नियुक्त होना पड़ेगा। वहाँ पे बहुत सारे फेस्टिवल मनाया जाता है ISKCON के, जन्माष्टमी, राधा अष्टमी, गौर पूर्णिमा, रथ यात्रा और भी व्यास पूजा वगैरह, जो भी srila prabhupada जी का बहुत सारे फेस्टिवल मनाया जाता है ISKCON में। तो वहाँ पे जाके आपको पहले अंशग्रहण करना पड़ेगा, आपका कंट्रीब्यूट होना चाहिए वहाँ पे, योगदान कीजिए, सेवा में लगिए मंदिर में जाके, ISKCON का जो भी संस्था है, कॉन्टीन्यूसली रेगुलरली ISKCON के टेम्पल में जाना शुरू कीजिए। वहाँ पे जाके भगवतम क्लास, भगवत गीता का क्लास दिया जाता है, प्रवचन सुनिए, सवाल पूछिए, क्वेश्चन पूछिए, आध्यात्मिक सवाल पूछिए, भगवान के बारे में पूछिए। वहाँ के जो भी कार्यक्रम होता है ISKCON मंदिर में, वहाँ पे जाके आप अंश ग्रहण कीजिए, भाग लीजिए अपना। आप देखिए दिनचर्या कैसे जाता है ISKCON में। प्रभुपाद जी के द्वारा जो भी ग्रंथ है वो ग्रंथ खरीदिए, श्रीमद् भागवतम, भगवत गीता, चैतन्य चरितामृत और भी बहुत सारे स्मॉल बुक्स है प्रभुपाद जी का, वो सब खरीदे, पढ़िए और जानिए कि क्यों दीक्षा लेना चाहते हैं आप, आपको दीक्षा लेना क्यों चाहिए। उसके अंदर से, आपके खुद के अंदर से एक सवाल, प्रश्न, क्वेश्चन आना चाहिए, क्यों मुझे दीक्षा लेना है, आप क्यों दीक्षा लेना चाहते हैं, ये सवाल पहले आपके अंदर आना चाहिए। क्योंकि ISKCON में पहली बात जो है, दीक्षा लेने से पहले शिक्षा का बहुत ज़्यादा जरूरी है। ISKCON में दीक्षा से पहले शिक्षा और शिक्षा के बाद जाके परीक्षा भी देना पड़ता है। पहले तो शिक्षा हो गई, शिक्षा के बाद परीक्षा हो गई, परीक्षा देने के बाद अगर उत्तीर्ण होते हो, आप पास होते उस परीक्षा में, उसके बाद जाके आपका दीक्षा होता है, उसके बाद जाके आप इनिशिएट डिसाइपल बनते हो। तो उस शिक्षा के द्वारा खुद के अंदर एक सवाल आना चाहिए आपका कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, भगवान के साथ मेरा क्या नित्य संबंध है, गुरु के प्रति शिष्यों का क्या कर्तव्य होता है, जो गुरु मुझे दीक्षा दे रहा है उसके प्रति मेरा क्या समर्पण होना चाहिए, गुरु के प्रति शिष्य का क्या क्या कर्तव्य होता है और गुरु कैसा होना चाहिए, शिष्यों के प्रति गुरु का क्या कर्तव्य होता है, ये सब आपको अच्छे से समझना चाहिए दीक्षा लेने से पहले। भगवान के द्वारा ये सृष्टि कैसे बनाया गया है, इस सृष्टि में मेरा क्या अवदान है, इस मनुष्य जीवन का क्या लक्ष्य है, भगवान के साथ मेरा क्या रिलेशन है, सदगुरु कैसा होता है, गुरु का वैशिष्ट्य क्या होता है, डेफिनेशन क्या है सदगुरु का, जो दीक्षित गुरु देता है आपको, जिसके प्रति आप शिष्यत्व ग्रहण कर रहे हैं, उसका दायी दायित्व क्या होता है गुरु के प्रति, ये सब अच्छे से आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए पहले दीक्षा लेने से। गुरु शिष्यों का संबंध कैसा होना चाहिए, कृष्ण का जो ऐश्वर्य विभूति जो भी है तत्व, वो सब आपको अच्छे से समझना चाहिए पहले। भगवत गीता का अध्ययन कीजिए, प्रभुपाद जी का बुक्स पढ़िए, तो ऐसे आपको धीरे धीरे समझ में आएगा दीक्षा का प्रोसेस अच्छे से। और जो भी आपके नियर बाई स्थानीय ISKCON Temple है वहाँ पे जाइए, ISKCON मंदिर में, वहाँ पे जो क्लास है वहाँ पे बैठिए, सवाल पूछिए, हरि नाम का जप कीजिए, भक्तों का संग कीजिए, तो धीरे धीरे आपको अच्छे से समझ में आएगा। और उसके बाद जो मेन पॉइंट है ISKCON के भक्त बनने के लिए, शिष्य बनने के लिए, दीक्षा पाने के लिए ISKCON से आपको जो नियमावली है, प्रिंसिपल्स है, रूल्स रेगुलेशन है, उसको मानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसको आपको मानना पड़ेगा। तो ISKCON में दीक्षा लेने के लिए चार रेगुलेटिव प्रिंसिपल है, जो चार नियम है, आपको नियमावली मानना पड़ेगा। इसको हम चार विधि निषेध कहते हैं। निषिद्ध जो करना ही नहीं है आपको, दीक्षा अगर लेना है तो इसको आपको ज़िंदगी से त्यागना पड़ेगा, आप कॉम्प्रोमाइज़ एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते हैं, आपको इसको त्यागना है, क्विट करना है। पहला जो है आमिष आहार, आपको नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, मीट ईटिंग।
माछ, मछली, अंडा, फिश, चिकन, मटन जो भी है, नॉन वेज, मीट ईटिंग आपको त्यागना है। आमिष आहार आपको नहीं करना है, वर्जित करना है। ऑनियन, गार्लिक, मशरूम, मसूर दाल ये आपको नहीं खाना चाहिए। दूसरा जो आता है, आपको किसी प्रकार का नशा नहीं करना चाहिए। नशा मतलब उसमें इंक्लूड होता है चाय, कॉफ़ी, टी, कॉफ़ी, पान, बीड़ी, सिगरेट और विभिन्न प्रकार के जो भी है ड्रग्स, दारू, गांजा, चरस, एलएसडी, भांग वगैरह जो भी है, किसी प्रकार का आपको नशा त्यागना पड़ेगा, नहीं करना चाहिए। तंबाकू, गुटखा, खैनी ये सब भी उसमें आता है। और तीसरा जो है द्रुत कीड़ा, गैम्बलिंग, जुआ जो भी करते हैं, सट्टा बाजार जो भी है, ऑनलाइन बहुत सारे हैं, ग्लैम्बिंग करते हैं, जुआ खेलते हैं, वो भी नहीं खेलना, वो आपको त्यागना पड़ेगा, आपको खेलना नहीं चाहिए। और चौथा जो है अवैध यौन संबंध, इलिसिट सेक्स, मतलब विवाह के अलावा, स्वामी स्त्री के अलावा पर स्त्री पर पुरुष गमन, शादी से पहले गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का जो चक्कर चलाता है, अवैध यौन संबंध करते हैं, शादीशुदा स्त्री पुरुष जो विवाहित है, स्वामी स्त्री है, हस्बैंड वाइफ, वो सिर्फ यौन संबंध कर सकते। इसके अलावा पर स्त्री पर पुरुष, जी एफ बी एफ का जो चलता है अभी सो कॉल्ड मॉडर्न सोसाइटी में ये सब चल रहा है, ये सब आपको त्यागना पड़ेगा, आप नहीं कर सकते। इलिसिट सेक्स वर्जित है दीक्षा लेने के लिए। विवाहित पति पत्नी सिर्फ कृष्ण भक्त संतान उत्पन्न करने के लिए यौन संबंध में लिप्त हो सकते हैं या तो फिर नहीं हो सकते हैं। इलिसिट सेक्स काम वासना के लिए कामुकता भरी जो यौन संबंध होता है उसको वर्जित करना पड़ेगा, वो आप नहीं कर सकते। शादी के बाहर, विवाह के बाहर जो परक्रिया बोलते हैं, किसी और लड़की के साथ, किसी और लड़का, किसी और के बीबी के साथ, किसी और के पति के साथ, ये सब आपको नहीं करना चाहिए, इसको आप वर्जित करना पड़ेगा। ये चार नियम जो है, आमिष आहार नॉनवेज आप नहीं खा सकते, किसी प्रकार का नशा नहीं कर सकते, गैम्बलिंग जुआ नहीं खेल सकते और इलिसिट सेक्स अवैध यौन संबंध आप नहीं कर सकते। इंटॉक्सिकेशन जो भी नशा प्रक्रिया है वो आपको त्यागना पड़ेगा। ये चार नियम आपको रेगुलेटिव प्रिंसिपल आपको पालन करना पड़ेगा। उसके बाद क्या आता है, सोलह माला हरे कृष्ण महामंत्र की जप करना पड़ेगा डेली, कम से कम सोलह माला डेली आपको जप करना पड़ेगा। भगवत गीता में तो दिया गया है सतताम कीर्तयन्तु माम, लेकिन प्रभुपाद जी ने कृपा किया है, इस जो बध्य जीव है उनके ऊपर कृपा किया है कि सोलह माला डेली कम से कम हरे कृष्ण महामंत्र की जप करना पड़ेगा। Sixteen round of holy name chanting आपको करना पड़ेगा। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, इस महामंत्र का डेली आपको सोलह माला सिक्सटीन राउंड जप करना पड़ेगा, चैंटिंग करना पड़ेगा। और ये महामंत्र मन मन में ऐसे बैठ के जप माला में, माला में चैंटिंग करना पड़ेगा, आपको गिनना पड़ेगा, गिनती रहना चाहिए आपको हर एक चैंटिंग का।
इसके इस महामंत्र का डेली आपको सोलह माला चैंटिंग करना पड़ेगा। ये सारी प्रोसेस आपको अपनाना पड़ेगा, करना पड़ेगा पहले पहले। जब आप पालन करने लगोगे ये सब तो धीरे धीरे आप दीक्षा पाने के लिए लायक बन जाओगे। और उसके बाद जाके जो भी आपका संस्था है, मायापुर है और भी बहुत सारे ISKCON का टेम्पल्स है नियर बाई आपके जितने भी, वहाँ पे जाके आप दीक्षा ले सकते हो। पहला जो, पहला जाके आप जो क्लास अटेंड करोगे, हरिनाम चैंटिंग करोगे, भक्तों का संग करोगे, और पहुँचने के बाद पहला जो सिक्स मंथ आप आश्रित रहोगे, वो भी प्रभुपाद जी के आश्रय में। उसके बाद जाके जो दीक्षा गुरु है ISKCON के, आपके नियर बाई टेम्पल पे जो भी दीक्षा देते हैं गुरु है, उसके बाद जाके पहला छह मास आपको प्रभुपाद जी के आश्रित रहना पड़ेगा। जब तक आप दीक्षा लेने के लायक नहीं बन जाते तब तक आप प्रभुपाद जी के आश्रित रहेंगे। जो ISKCON के प्रतिष्ठित आचार्य कृष्ण कृपा मूर्ति श्रील अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद, उनके आश्रय में रहेंगे आप। उसके बाद जाके आप ISKCON के जो जो भी दीक्षा गुरु है उनके मध्य से आप अपना दीक्षा गुरु चुन सकते हैं, फिर उनसे जाके आप दीक्षा ले सकते हैं। फिर धीरे धीरे जाने के बाद और भी सिक्स मंथ जाने के बाद उनके प्रोसेस में रहेंगे, उनके आश्रय में रह के भक्ति का पालन करते करते, नियमावली पालन करते करते आपका जो लोकेलिटी में जो भी सेंटर है वहाँ पे जब रहेंगे, जो भी कर्तृपक्ष है, जो भी अथॉरिटी है, प्रेसिडेंट है टेम्पल के, जो भी है वहाँ के वो लोग फिर आपको वो लोग देखेंगे कि आप सही से भक्ति कर रहे हैं, रेगुलरली टेम्पल्स पे आ रहे हैं, भक्तों का संग कर रहे हैं, नियम का पालन कर रहे हैं, भक्ति में अग्रसर हो रहे हैं, तो वो लोग आपका दीक्षा के लिए नाम अप्लाई करेंगे, आपका नाम मेंशन करेंगे लिस्ट में। फिर जाके आपका दीक्षा की प्रोसेस होगा, दीक्षा सेरेमनी में आपको जाना पड़ेगा, फिर आपको वहाँ पे दीक्षा मिलेगी गुरु से। सच बात बोलना है तो ISKCON में अगर आपको दीक्षा लेना है तो पहले आपको भक्ति का जीवन अपनाना पड़ेगा, भक्ति का मार्ग अपनाना पड़ेगा। भक्त का जो जीवन होता है वो पहले एक दो साल आपको अपनाना पड़ेगा, आप लायक बन जाओगे तो फिर जाके आपको धीरे धीरे प्रोसेस मालूम पड़ेगा, उसके बाद जाके आपको दीक्षा मिल जाएगा। और भी बहुत अच्छा होता है, डिसाइपल कोर्स होता है, वो भी करना पड़ेगा आपको। दीक्षा लेने से पहले आपको अच्छे से समझना चाहिए जो शिक्षा, ये नहीं है कोई शॉपिंग मॉल में चले गए, मंडी पे, सब्जी मंडी पे जाके पैसा दे दिए और मुझे कोई चीज़ मिल गया। ऐसे दीक्षा इतना सस्ता चीज़ नहीं है, मिलता है बहुत जगह सरे में सस्ते गुरु है, सस्ते दीक्षा मिलते हैं, लेकिन ISKCON में ऐसा कोई सस्ता गुरु भी नहीं है और सस्ता दीक्षा भी नहीं देते कोई। दीक्षा लेने के लिए एक प्रोसेस है, नियम है, सिस्टम है, उसके अंदर से आपको गुजरना पड़ेगा, फिर जाके आपको दीक्षा मिलेगा। बहुत सारे लोगों को लगेगा इतने सारे नियम है, पालन नहीं कर सकते, सुबह उठना है साढ़े चार बजे, मंगला आरती जाना है, भगवतम क्लास अटेंड करना है, एकादशी का व्रत पालन करना है, ये अंडा मछली चा पान बीड़ी सिगरेट, अवैध संपर्क, दारू सारू गैम्बलिंग नहीं कर सकते ये सब आप। आप अगर ये सब नियम पालन कर सकते हैं तो कर सकते हैं, नहीं कर सकते हो तो ISKCON में आपको दीक्षा नहीं मिलेगी, दूसरे जगह जाके आप ले सकते हो, सस्ता दीक्षा आपको मिलेगी, सस्ता गुरु मिल रहा है। मार्केट में बहुत सारे पाखंडी ढोंगी गुरु है जो ऐसे ही फोकट में दीक्षा देता है, गुरु अपना चेला बनाता है, वो चेला कहाँ जाता है फिर वो फिर वो शिष्य नहीं होता, वो चेला होता है, और वो गुरु भी नहीं होता है, कुछ और होता है। तो चेला भी कहाँ पता नहीं होता और गुरु भी कहाँ जाता है पता नहीं होता है। आप जाके कुछ पैसा दे दो, दीक्षा दे देगा, कोई नियम नहीं है, कुछ भी नहीं है, ऐसे ही हो रहा है, दीक्षा मिलेगा आपको। सस्ता रगड़ मार अगर दीक्षा लेना है तो आप जा सकते हो कहीं पे भी। अगर आपको असली दीक्षा चाहिए, असली सदगुरु चाहिए, असली शिक्षा चाहिए, असली ज्ञान चाहिए, जो प्राकृतिक गुरु होता है, प्रामाणिक गुरु होता है, तो आपको गौड़ीय वैष्णव संप्रदाय से दीक्षा लेना पड़ेगा। आपको ISKCON में स्वागत है। कृष्ण भावनामृत संघ जो ISKCON का है, international society for Krishna consciousness, वहाँ पे जाके आपको दीक्षा लेना चाहिए अगर आपको असली दीक्षा लेना है। और अगर मेरे बात में विश्वास नहीं हो रहा है, बोल रहा है, तो आप ग्रंथ पढ़ सकते हैं, आप शास्त्रीय अध्ययन कर सकते हैं, आपको पता चलेगा प्रामाणिक नियम क्या होता है, प्रामाणिक गुरु क्या होता है, प्रामाणिक दीक्षा क्या होता है, प्रामाणिक शिष्य क्या होता है, उसके बारे में आपको अच्छे से पता चलेगा। अगर मेरे बात में विश्वास नहीं हो रहा है आपको, आप गीता भगवत की अध्ययन कीजिए और विचार कीजिए खुद, क्या सही है क्या गलत है, सही दीक्षा किस प्रकार का होता है, सही गुरु कौन होता है, आप खुद जांचाई कीजिए, खुद निर्णय लीजिए। मैं मेरा एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, मेरा बात बोल रहा हूँ, आप खुद अध्ययन कीजिए, खुद निर्णय लीजिए, डिसाइड कीजिए। ज्ञान, नॉलेज, शिक्षा प्राप्त करना कोई शर्म की बात नहीं है, कभी भी कहीं भी कहा करा जा सकता है, पाया जा सकता है। तो आप ज्ञान प्राप्त कीजिए, नॉलेज लीजिए दीक्षा के बारे में, गुरु के बारे में, ISKCON के बारे में भी पता चलेगा आपको। ज्ञान नॉलेज प्राप्त करने के लिए कोई बाधा नहीं है, कोई निषेध नहीं है। जो ज्ञान होता है वही प्रकृति मंगल होता है। तो ज्ञान अर्जन कीजिए, किस प्रकार से सही दीक्षा लिया जाता है, सही गुरु कौन होता है, गुरु का दायित्व क्या होता है शिष्य के प्रति, शिष्य का दायित्व क्या होता है गुरु के प्रति, ये सब आपको पहले शिक्षा लेना पड़ेगा, ज्ञान अर्जित करना पड़ेगा। जितना ज्ञान प्राप्त करोगे, जितना प्रभुपाद जी का बुक वगैरह जो भी अध्ययन करोगे, और भी आपका जो आंख कान बुद्धि तेज होगा, खुलेगा। पाखंडी गुरु, सही गुरु, प्रामाणिक गुरु में आप भेदभाव कर सकोगे। आपको पता चलेगा सही बारे में असली दीक्षा क्या होता है, जो ISKCON में दिया जाता है वो असली दीक्षा है, आपको पता चलेगा उसके बारे में। आपको जब पता चल जाएगा सही गुरु कौन है, सही दीक्षा कहाँ दिया जाता है, कहाँ पे मिलता है, सही दीक्षा क्या होता है, तब जाकर आपको कोई ठग नहीं सकता है, आपको कोई ठग नहीं पाएगा, आप उल्लू नहीं बनोगे, बुद्धू नहीं बनोगे, आप सही गुरु चुन पाओगे, सही जगह पे जाके सही दीक्षा ले पाओगे। एक ही रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट, अनुरोध है, ठगना नहीं है किसी के पास, बेवकूफ़ मत बनिए, आपको कोई उल्लू ना बनाए। बहुत सारे पाखंडी गुरु घूम रहे, आपको उल्लू बनाने के लिए बैठे हैं, लेकिन सही से समझिए, विचार कीजिए, और जल्दबाजी नहीं है, अभी दीक्षा लेना है मुझे, अभी मैं ISKCON पहुंच जाऊंगा, ISKCON के जहाँ पे मुझे अच्छा गुरु ढूंढना है और जिसका बहुत सारा शिष्य है, विदेश का हो, फॉरेन का हो, इंडियन नहीं, ऐसे नहीं है। जांचाई बचाई कीजिए, सही से देखिए, निर्णय लीजिए, जल्दबाजी नहीं है। अभी दीक्षा लेना है, कोई जल्दबाजी नहीं है। दो साल लीजिए, तीन साल लीजिए, पाँच साल लीजिए, सही से टाइम लेके निर्णय लेके फिर जाके आप दीक्षा ग्रहण कीजिए। तो मैं आशा करता हूं कि आप सबको थोड़ा बहुत क्लियर हो चुका है कि ISKCON में कैसे दीक्षा मिलता है, कैसे दीक्षा दिया जाता है, प्रोसेस कैसा होता है, क्या नियम है दीक्षा पाने के लिए। और उससे सबसे ज़्यादा जो बढ़िया बात है कि आपको पहले जानना पड़ेगा गुरु शिष्य का कर्तव्य क्या होता है, गुरु शिष्य का संबंध क्या है, और दीक्षा सही दीक्षा क्या है, गलत दीक्षा क्या है, ये सब आपको पहले जानना पड़ेगा, तो फिर जाके आप दीक्षा ले सकते हो। कोई जल्दबाजी नहीं है। हरे कृष्णा, धन्यवाद, thank you very much, जय श्री कृष्णा।